अगे बढ़ाई है उस कारे उज्णा को आगे बढ़ाने के लिए सासन ने भी और प्रसासन ने भी आएम लखनों के साथ मिलकर के एक मंथन के एक अवियान को आगे बढ़ाया है और मुझे बताते विए प्रसंता है कि उसके बहुत अच्छे पैड़ाम सामने आएंगे दाई वर्स के दोरान हमारी सरकार ने कुसल बित्तिय प्रबंदन और राजस्व संग्रा में भी सफलता प्राप्त की मुझे बताते विए प्रसंता है कि 2016-17 में वैट और GST के माद्यम से जो राजस्व संग्रा होता था और कुल 51,000 करूर रुपे होता था और आज इस नए बित्तिय वर्स में यह पहुंसते पहुंसते लगभग 75,000 करूर रुपे से उपर पहुंचने जा रहा है खनन में 16,17 में राजस्व संग्रा कुल 1500 करूर रुपे तक था आज इस चार हजार करूर रुपे से उपर पहुंचने जा रहा है और मंडी में इलगभग 600 करूर रुपे से बढ़कर के 1800 करूर रुपे से उपर पहुंचने जा रहा है इसी प्रकार से प्रदेश के अंदर हमने राजकोसिय जो घाटा है सकल घरिलू उत्पाद का या पहले 3.30 प्रचसत था आप सब जानते हैं कि यहाँ एक खतरनाक इस्तिती की और प्रदेश को ले जानने की इस्तिती थी कोई भी बित्य संस्तान प्रदेश को इन इस्तितियों में लोन देने को तयार नहीं था और मुझे यह तीन प्रचसति से कम होना चाहिए और मुझे बताते वे प्रसंता है कि हमारी सरकार ने प्रदेश के अंदर ना केवल लोग कल्यानकारी योजनाओं को आगे बढ़ाया ना केवल किसानों के लिए नौजवानों के लिए महिलाओं के लिए समाज के प्रतेक त देवलमेंट की कारवाई की अभी तो अपने राज कोशियक घाटे को भी जो सकल घरील उत्पाद का तीन फिस्दी से कम होना चाहिए था जो पिसली सरकारा में 3.30 प्रिस्षत पहुंच चुका था हमारी सरकार उसे पुना दो दसम्लाव नो तीज नो साथ प्रिस्षत तक लाने में सफल रही है और हम उसको लेकर के आगे बढ़ रहे हैं इस दोरान हमारी सरकार ने जो रेबनियू सर्पलस था पुरवरती सरकार में जो 1.6 प्रिस्षत तक चला गया था आज हम उसे लेकर के 3.2 पिस्दी तक लेकर के यानि पिसली सरकार से एकदम डवल पर ले ज को आगे बढ़ाने की जो हमारी कारवाई चल लए है और उसके अंतरगत हम लोगों ने जो 5 हम लोगों ने प्रैटी सेक्टर चुने हैं उस पर हमने तेजी के साथ कारवाई प्रारंब की है और उसी के लिए हम लोग आयम के साथ वर्तमान में मंधन के 3.4 की कारवाई को पाद्योकिक निवेस और रोजगार सिर्चन को ले करके हैं तीसरा प्रदेश के अंदर किरसी विकास और उसके साथ हम लोगों ने एगरिक एग्रेक्सपोर्ड को आगे बढ़ाने की सामय की जाने वाली कारवाई है चौथा है सहरी विकास और नियोजन को ले करके हम लोग उदे libriski के साथ सथ Mr ओनesान कारवाइं को आगे मुझे बताते हैं कि जो उत्तर प्रदीस जिसके बारे में लोग नहीं कि अस्ता नहीं प्राप्तर कर सकता आज तमाम केंद्रिय योजनों में उत्तर प्रदेश नंबर एक और दो अस्थान पर है, धाई वर्स के दोरान प्रदेश में हमारी टीम ने जो प्रगति की है उसका पेड़ाम है कि प्रधान मंत्री आवासियोसना सहरी या ग्रामिड उत्तर प्रदेश नंबर एक पर, प्रदेश को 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 अंदर इटेंडरिंग में जो सर्वोत्तम पर्फॉर्मेंस का पुरुसकार है वह भी उत्तर प्रदेश को प्राप्त हुआ है साथिसाथ प्रदेश में कौसल विकास की नीति को लागू करने में भी प्रदेश सरकार को पहला प्रुसकार प्राप्त हुआ है गौवर्मेंट इ उत्तरप्रदेश पहले अस्तान पर प्राप्त हो उत्तरप्रदेश को पहला अस्तान प्राप्त हुआ है